आदेनिय देख जी लोक तंत्र में आलोचना का बहुत महत्म में मानता हूं और मैं हमेशा मानता हूं कि भारत जो की मदरब डेमुक्रासी है सद्यों से हमारी हां लोक तंत्र हमारी रगों में पनपाव हुआ है और इसलिए मैं हमेशा मानता हूं कि आलोचना एक प्रकार से लोग तंत्र की मजबूती के लिए लोग तंत्र के समवर्धन के लिए लोग तंत्र के स्पिरिट के लिए आलोचना एक शुद्धी यगना है उस रूप में हम आलोचना को देखने हाज़ा है लेकिन गुरुभाग्य से बहुत दिनों से मैं इंतजार कर रहा हूँ कोई तो महनत करके आएगा कोई तो अनॉलिजिस करके कोई आलोचना करेगा ताकि देश को कुछ लाब हो लेकिन नौ साल आलोचना नहीं आरोपों में घवा दिये जिदों सिवाए आरोप गाली गलोच कुछ भी बोल दो इसके सिवाए कुछ नहीं किया गलर प्राव और हाल ये चुनाव हर जाओ EVM खराप देदों गाली चुनाव हर जाओ चुनावायोग को गाली देदों क्या तरीका है अगर कॉर्ट में फैसला पक्समे नहीं आया तो सुप्रिम कॉर्ट को गाली देदों उसकी आलोचना कर दों अगर अगर ब्रस्टाचार की जाच हो रही है माने अद्दक जी अगर ब्रस्टाचार की जाच हो रही है तो जाच एजन्टियों को गाली दो अगर सेना पराक्रम करे सेना अपना शौर ये दिखाए और वो नेरेटिव देख के जन जन के अंदर एक नया विस्वास पादा करे तो सेना की अलोच ना करो सेना को गाली दो सेना पहरोप करो किया अifying सेना म्याकि देख की प्रगती की खबने आएं आर्थीक प्रगती की चर्चा हो विश्व के सारे संसान वारत के आर्थीक गवरवगान करे तो यहां से निकलो और भी आई को गाले दो बारत के आर्थिक संस्तानों को गाड़ी दो आदेने अत्रिक जी हमने नौ साल देखा है मानने एक प्रिटिस्दम की जगा मानने आप सदन के नेता हैं आप आने सदस्यों को समझा देने लिए जिसकी आवशक्ता है यह संसदी परंप्रा के अनुरूप नहीं है कि बेठे बेठे बोले नौ गलत नौ आपने भी बोला है गलत तरीका है यह नौ बैट या यह गलत तरीका है ना ना जाई जब सदन के नेता बोल रहे हैं तो आपको अब मर्यादा से सुनना जी प्लीज बेटिए माणिय प्रतामती जी जी मांद अर्था जी पिखेले नौ साल हमने देखा है कुछ लोगों की बैंकर्प्सी को देखा है कि कंस्ट्रक्ट्रीव क्रिटिग्सम की जगां कंपल्सिव क्रिटिक्स ने ले ली है और यह कंपल्सि क्रिटिक्स इसी में डूबे हुए हैं खोये हुए हैं मान्य अद्धिक जी सदन में ब्रस्टाचार की जांच करने वाली एजन्चियों के बारे में बहुत कुछ कहा गया और मैंने देखा कि बहुत सारे विपक्ष के लोग इस विशे में सूर में सूर मिला रहे थे मिले मेरा तेरा सूर अद्धिक जी मुझे लगता था देश की जन्ता देश के चुनाओं के नतीजे ऐसे लोगों को जुरूर एक मंच पर लाएंगे लेकिन वो तो हुआ नहीं लेकिन इन लोगों ने इडी का धन्यवाद करना चाहिए कि इडी के कारण ये लोग एक मंच पर आये हैं इडी ने इडी ने इडी ने इक लोगों को एक मेंच पर लादिया है और इसलिए जो काम देश के मद्दाता दरी कर पाएं अधनी अध्यक जी मैं कई बार सुन रहा हूं माने अध्यकी मैं कई बार सुन रहा हूं यहां कुछ लोगों को हावर्ट स्टडी का बड़ा क्रेज है कॉरोना काल में ऐसा ही कहा गया था और कॉंग्रेस ने कहा था कि भारत की बरबादी पर कि हार्वर्ट में क्रेश्ट ट्री होगी अधर कहा पर और कल फिर सदर में हरवर्ड युनिवर्सी की में स्टड़ी की बात कल फिर हुई लेकिन मानिय दगी बीते वर्षों में मानिय दगी बीते वर्षों में हरवर्ड में एक बहुत बड़या स्टड़ी हुई है बहुत इंपोर्टन स्टड़ी हुई है और उस स्टड़ी है उसका टॉपिक क्या था मैं जुरुर सदन को बताना चाहूंगा और यह स्टड़ी हो चुकी है स्टड़ी है The Rise and Decline of India's Congress Party ये स्कड़ी हो चुका है और मुझे विश्वास है देखे बिश्म हैं कॉंग्रेस की बरबादी पर शिर्ब हार्वर्ड नहीं बड़े बड़े विश्व विध्यालेव में अद्यन होना ही होना है और दुमाने वाले लोगों पर ही होने वाला आधनिय अधिक जी मैं ऐसे लोगों के लिए आधनिय अधिक जी इस प्रकार के लोगों के लिए दुष्यंत कुभारे बहत बड़ी अबाते कि और दुष्यंत कुभारे जो कहा है बहत फिट बैरता है उन्होंने कहा है तुम्हारे पाउं के नीचे तुम्हारे पाउं के नीचे कोई जमिन नहीं कमाल ये है कि फिर भी तुम्हें यकीन नहीं